ओके तो यार केस हो तुम लोग तो देखो यार हम बचपन से बेंटेंड देखते हुए आ रहे हैं और हमें बेंटेंड की वाच यानि ओमेट्रिक सा कलर हमें इसा ग्रीन ही देखने को मिलता है तो ऐसा क्यों है कि जो बेंटेंड की वाच है उसका हमें कलर ग्रीन ही देखने क मिलता है, खूल है और और वीडियो के मुकाबले कुछ जादा भी बड़ी नहीं होने वाली तो यार अरामसे इस वीडियो को देखना, अब देखो यार जैसे हम different classic series देखने को मिली ते उसमें तुल में देखने को मिलता था ALL वो हमेसे green color का ही होता था अब उसके बाद जैसे alien force आई उसमें भी हमें पूरी watch दो है green color की देखने को मिली अब बात करें बैंटन ultimate alien force की और omniverse की तो उसमें भी हमें बैंटन की watch का color green ही देखने को मिला है देखा और इसका simple सा reason है तो बैंटन का creator यानि एजमत है उसका favorite color green है और देखो एजमत जिस planet का यानि Galvan Prime उसका भी color जो है वो ग्रीन ही है और देखो एजमत ने जितनी भी creation बनाई हुई है उन सबका जो color है वो भी green ही है एजमत को green color इसना पसंद है कि उसने अपनी सारी जितनी भी creation है उसे green color कहीं बनाया है देख यार इस वाली वीडियो में नहीं बता हुआ अगली वाली वीडियो में बता हुआ क्योंकि ये वीडियो जादी बड़ी हो जाएगी अगर मैंने इसे भी हाँ पर ले लिया ओके चैट ठीक है देख यार आपके सोचने से पहले हम आपको बता दू जो हमें अलग-अलग dimensions की Omniverse में watches देखने को मिली है उस dimension का जो azimut होगा उसने Emotrix को इसलिए ये color दिया होगा क्योंकि उसे वो color सबसे ज़्यादा पसंद होगा अब जैसे मैं Ben 10 के planet में गैल में planet green color को देखने को मिलता है वैसी ऐसा हो कि जो सारे dimension है उनमें जो गैल में planet होगा उनका भी color अलग-अलग होगा सो बस यार यही थी आज की वीडियो आई होप यार आप सभी लोगों पसंद आई होगी पसंद आई तो लाइक कर दो और चैनल प्रियों तो सस्क्राइब कर दो और Instagram, Twitter और Discord सर्वर भी जॉइन कर लेना तब तक लिए दूस्तो बाइ-बाइ टाटा सी यू